बड़ों को प्रणाम, बच्चों को प्यार, आप सबको नमस्कार, जय हिंद साथियों। मैं आर के नायक आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। उम्मीद करता हूं साथियों आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। भारतीय राजव्यवस्था की एक बहुत ही महत्वपूर्ण सीरीज प्रारंभ कर रखी है साथियों हमने, तो उसमें आज हम भारतीय परिषद अधिनियम 1861 के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे, जो कि साथियों आपके लिए एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगी। आज की इस क्लास में साथियों आपको हम इससे संबंधित जो भारतीय संविधान है इससे संबंधित जितनी भी क्लासें अब तक अपलोड की है उसमें से अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत हुई है पीडीएफ डाउनलोड करने में या पीडीएफ किसी को नहीं मिली है तो वो साथियों आप कमेंट जरूर करें, क्योंकि रिवीजन के लिए आपके पास में पीडीएफ होनी चाहिए। और बाकी साथियों यहाँ पर जितनी भी पुस्तक आप देख पा रहे हो इनमें से अगर किसी भी पुस्तक का, चाहे वो किसी भी सब्जेक्ट की हो, उसको अगर आप डाउनलोड करना चाहते हो पीडीएफ, तब भी आप हमारे इस वीडियो में कमेंट जरूर कर दीजिए, ताकि हम आपको उससे संबंधित जो भी आपका सिलेबस है और जो भी पुस्तक हमारे पास में वर्तमान समय की जो भरोसेमंद गाइड है भारतीय संविधान से संबंधित हो, चाहे history, geography, polity, economy, science, math, reasoning, इन सब पुस्तकों का आपको पीडीएफ मिल जाएगा। तो साथियों अगर इनमें से कोई भी आपको लगे कि हमारे सिलेबस में ये पुस्तक या फिर ये टॉपिक है, ये सब्जेक्ट है, तो उससे संबंधित अगर आपको किसी भी प्रकार का स्टडी मटेरियल चाहिए तो आप हमारे Telegram Channel को जुड़ें और ज्वाइन करें, और साथ ही दोस्तों आप हमारे WhatsApp Group से भी ज्वाइन हो सकते हैं। अब साथियों आज हम जो जानकारी ले रहे हैं वो भारतीय संविधान से संबंधित एक सीरीज हमने जो प्रारंभ की है उसका ही अगला भाग है, यानी अलग-अलग छोटे-छोटे भागों में ये क्लास प्रारंभ इसलिए की है कि ताकि आप जितना आपको टाइम मिलता है उतने समय में शॉर्ट रूप से जितना वीडियो आपको 10-15 मिनट का या 20 मिनट का जो भी वीडियो रहता है उसको आप अच्छे से रिवीजन करते रहिए, और जो पीडीएफ है उसको भी साथियों समय-समय पर रिवीजन करते रहिए। भारतीय संविधान की अगर ये क्लासें आपने कंप्लीट देख ली और पीपीटी को जो आपको मिलेगी पीडीएफ के रूप में उसको अगर आपने अच्छे से पढ़ लिया तो भारतीय संविधान से संबंधित मैं वादे के साथ कहता हूं आपका एग्जाम, जो भी एग्जाम होता है उसमें कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा, क्योंकि ये जो अभी क्लास चल रही है इसके बाद में हम एमसीक्यूज की श्रृंखला भी प्रारंभ करेंगे और पीडीएफ अगर आपको पहले चाहिएगी तब भी वो आपको पीडीएफ के रूप में मिल जाएगी। तो चलिए साथियों शुरू करते हैं। भारतीय परिषद अधिनियम 1861 इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। अब साथियों, ये जो 1861 का अधिनियम है ये क्यों महत्वपूर्ण है और इससे संबंधित एग्जाम में क्वेश्चन किस प्रकार से पूछे जा सकते हैं वो जानकारी हम देख लेते हैं। सबसे पहले साथियों आप यहाँ पर देखिए, सन 1861 का जो अधिनियम है, इस अधिनियम के प्रावधानों के तहत भारत में प्रतिनिधि जो संस्थाएं हैं उन संस्थाओं का गठन हुआ। उसके बाद में साथियों आप यहाँ पर देखेंगे कि इस अधिनियम के तहत ही सबसे पहले जो निर्वाचन पद्धति है उसको स्वीकार किया गया। अब साथियों आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, भारत में सबसे पहले निर्वाचन पद्धति को कब स्वीकार किया गया था? नंबर एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है। दूसरा आपसे पूछा जा सकता है कि भारत में प्रतिनिधि संस्थाओं का गठन किस अधिनियम के तहत हुआ। चार अधिनियमों के नाम दे देंगे, आपसे पूछ लेंगे क्वेश्चन। अभी आपको लग रहा है कि नॉर्मल है, कुछ नहीं है। 1861 में प्रतिनिधियों की संस्थाओं का गठन हुआ और इसी समय निर्वाचन पद्धति को स्वीकार कर लिया। जैसे ही आपसे ये वीडियो बंद होने के बाद या पीपीटी को क्लोज करने के बाद आधा एक घंटे बाद, दो घंटे बाद, पाँच दिन बाद, सात दिन बाद में आप रिवीजन करके देखिए, आपको पता चलेगा कि ये निर्वाचन पद्धति को स्वीकार किस अधिनियम के तहत किया गया। कंफ्यूज हो जाएंगे, अठारह सौ अट्ठावन दिया रहेगा, इकसठ रहेगा, उन्नीस सौ नौ रहेगा, तो आप कंफ्यूज ना हो। इसलिए साथियों आप हमारे वीडियो को कंटिन्यू देखते रहिए और पीडीएफ, अगर वीडियो देखने के लिए टाइम नहीं है तो कोई बात नहीं, आप वीडियो मत देखो, पीडीएफ डाउनलोड कर लो और उससे तो रिवीजन कर लो कम से कम, तो वो आपके लिए कितना फायदेमंद साबित होगा वो तो आप पर निर्भर करता है। तो चलिए साथियों आगे बढ़ाते हैं इसी कड़ी को। तो इसके बावजूद इस अधिनियम में कई सारी कमियां थी। अब साथियों निर्वाचन पद्धति को स्वीकार कर लिया और सब काम हो गए, लेकिन इसमें कुछ कमियां थी। और कमियां तो साथियों आप भारत के संविधान की आलोचना को जब पढ़ेंगे तो वो आलोचक भारत के संविधान में भी दुनिया भर की कमियां बता रहे हैं। तो कमियां तो हर जगह रहती है और इंसान तो गलतियों का पुतला है साथियों, आपको पता ही है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम देख लेते हैं बंगाल अठारह सौ बासठ और उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत अठारह सौ छियासठ। उसके बाद में साथियों यहाँ पर है पंजाब अठारह सौ सत्तानवे में विधान परिषदों का गठन किया गया। अब एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाए इससे संबंधित तो आपका गलत नहीं होना चाहिए।
उसके बाद में साथियों हम कुछ और महत्वपूर्ण जानकारी लेते हैं। भारतीय प्रतिनिधियों को कानून निर्माण करने की प्रक्रिया में शामिल किया गया। ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण निर्णय था 1861 का, जिसमें जो भारत के प्रतिनिधि थे उनको कानून जो निर्माण होता है, कानून बनाया जाता है, उस प्रक्रिया में यहाँ पर शामिल करने लग गए। इसका मतलब है अब धीरे धीरे भारत के भी अच्छे दिन उस समय आ रहे थे और वर्तमान समय में भी आ रहे हैं। अच्छे दिन आएंगे और आने वाले हैं, शांति रखिए आप। तो 1861 ईस्वी में क्या होता है साथियों, लॉर्ड कैनिंग ने तीन भारतीय सदस्य, कौन कौन थे? ये थे आपके सर दिनकर राव और पटियाला के महाराजा और बनारस के राजा को विधान परिषद में मनोनीत किया। अब साथियों सबसे पहले आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो तीन भारतीयों को सबसे पहले विधान परिषद में मनोनीत किया था, कब किया गया? अठारह सौ बासठ में। किसने किया था? लॉर्ड कैनिंग ने किया था। तो अब आप कमेंट करके मुझे ये बताइए, अगर आपको पता है, रिवीजन कर रहे हो तब तो आप बता दीजिए, अगर नहीं पता है तो आने वाली क्लास में आपको पता चल जाएगा। आप मुझे ये बताइए, लोकसभा में कितने सदस्य मनोनीत होते हैं, राज्यसभा में कितने सदस्य मनोनीत होते हैं, और राज्य के जो विधानमंडल है, विधान परिषद है, वहां पर भी आप जरूर बताइए कि कौन कौन से सदस्य या कितने सदस्य मनोनीत होते हैं, क्योंकि जो जिस राज्य से हैं वो कम से कम अपने राज्य का तो बता ही सकता है, और सेंटर में तो आप लोकसभा और राज्यसभा का सभी राज्यों के विद्यार्थी जो भी देख रहे हैं वो ज़रूर बताइए कमेंट करके, ताकि हमें भी पता चले कि आप तैयारी कर रहे हैं और वाकई में एक जागरूक स्टूडेंट होने के नाते आप जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है उसका आप जवाब देने का कोशिश कर रहे हैं कमेंट के माध्यम से। तो यहाँ पर साथियों लॉर्ड कैनिंग जो यहाँ पर आप देख पा रहे हो, और ये है आपके बनारस के राजा, पटियाला के महाराजा और सर दिनकर राव, तो इनको मनोनीत किया जाता है। अब साथियों उसके बाद आप यहाँ पर देखिए विकेंद्रीकरण की प्रक्रिया को शुरू किया गया। यहीं से क्या होता है साथियों, जो केंद्रीकरण था यानी जो कंट्रोल, जो सत्ता सिर्फ एक व्यक्ति के पास यानी ब्रिटिश सम्राट के पास थी, जो ब्रिटिश संसद के पास थी, यहाँ पर धीरे धीरे उसका विकेंद्रीकरण होने लगता है।
उसके बाद साथियों आप यहाँ पर देखेंगे जिसमें मुंबई और मद्रास को पुनः विधायी कार्य दिए गए और प्रांतीय जो स्वायत्तता है पर जोर दिया गया। अब साथियों ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी है कि यहाँ पर केंद्रीकरण और विकेंद्रीकरण से संबंधित जानकारी आपको मिल रही है। उसके बाद साथियों आप यहाँ पर देखिए वायसराय को कार्य परिषद के संचालन के लिए नियम बनाने की शक्ति दी गई। अब साथियों वायसराय पहले कौन थे भारत के, कमेंट करके जरूर बताइए, और किस अधिनियम के द्वारा भारत का प्रथम जो वायसराय है वो बनाया गया था। तो साथियों यहाँ पर आप देखेंगे तो लॉर्ड कैनिंग की जो पोर्टफोलियो प्रणाली है उसको मान्यता दी गई। अब साथियों उसके बाद आप देखेंगे गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति दी गई। अब साथियों वर्तमान समय में राष्ट्रपति को भी अध्यादेश जारी करने की शक्ति है, ठीक है, कौन से अनुच्छेद के तहत है वो आप कमेंट करके बताइए अगर आपको पता है तो। अगर पता नहीं है तो साथियों आपको आने वाले इसी वीडियो श्रृंखला के अंतर्गत पता चल जाएगा, आप रिवीजन करते रहिए क्योंकि अध्यादेश से संबंधित आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। सबसे पहले किस अधिनियम के तहत गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति दी गई थी, तो इससे संबंधित और वर्तमान समय में राष्ट्रपति को अध्यादेश की शक्ति किस अनुच्छेद में, वो भी पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर साथियों आपको हम बता देते हैं कि गवर्नर जनरल को वीटो करने की शक्ति प्रदान की गई। अब भारत के राष्ट्रपति को भी वीटो पावर है, तो वीटो कितने प्रकार के हैं वो भी मैं बताऊंगा आपको। जेबी वीटो क्या होता है, पॉकेट वीटो और जेबी वीटो में कोई अंतर नहीं है या अंतर है वो भी बताऊंगा मैं आपको साथियों। और मतलब किस किस प्रकार के वीटो पावर का उपयोग राष्ट्रपति कर सकता है वो पूरी जानकारी आपको इसी वीडियो श्रृंखला के अंतर्गत मिलने वाली है। आशा करता हूं साथियों ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर जानकारी आपको अच्छी लगी है साथियों, अपने दूसरे भाई बहन जो भी किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उन तक जरूर भेजिए, ताकि वो भी आपका धन्यवाद करेंगे और हम भी आपका धन्यवाद करेंगे कि आप हमारी इस मेहनत को इस काबिल समझ रहे हैं कि आप दूसरे भाई बहनों तक इसको शेयर कर रहे हैं। बाकी अगर आप चाहते हो कि किसी का समय बर्बाद नहीं किया जाए तो आप उन तक ये पीपीटी या फिर पीडीएफ जो है वो ज़रूर भेज दीजिए, कम से कम वो रिवीजन तो ज़रूर कर लेंगे। तो साथियों मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई उम्मीद, नए जोश और नई आशा की किरण के साथ। तब तक धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।